Assalamualaikum, मैं हूँ आपकी Lifestyle Medical Specialist आज हम बात करेंगे कि हम अपने वजन को कैसे कम कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको ये बताओं कि तीन छोटे चमचे जो हैं वो एक बड़े चमच के बरापर होते हैं यानि हम टेबल स्पून केते हैं बड़े चमच को चोटे चमच को टी स्पून केते हैं तो जो एक टी स्पून जो होता है उसमें 4 ग्रैम आते हैं यानि चीनी अगर आप चाई में डालना चाहें तो एक टी स्पून जो है वो 4 ग्रैम चीनी के बरापर होता है और इसी तरह एक क्यूब आफ शूगर जो है वो भी एक चमच के बराबर होता है और जब आप कहीं जाएं तो जो आपको साशे मिलते हैं उसमें भी एक चमच जीनी होती है हमें ये देख लेना चाहिए कि एक ग्राम में कितनी कैलरीज या कितने हरारे होते हैं तो लहमियात, प्रोटीन्स या हमारे जो गजा होती है उसमें तीन में चीज़े होती है प्रोटीन्स, लहमियात, कार्बो हाइडरेट्स, नशासादार गजा और फैट्स जिनको रोगनियात कहते हैं तो one gram of protein और carbohydrate जो ही वो उसमें 4 हरारे होते हैं और एक gram जो oil का होता है उसमें 9 हरारे होते हैं यानि हम ज्यादा कैलरी इस्तमाल करते हैं अगर हम तेल या रोगन का इस्तमाल करें उसके बाद आप देखें कि हमें हमारी मुठी भर, मुठी भर एक सव कहते हैं अगर आपको एक मुठी भर सब्जियां जो है पांच मुठीयां मुठी सब्जी की एक दिन में खानी चाहिए और पांची मुठी भर फ्रूट खाना चाहिए ठीक है तो ये एक मुठी आपकी जो है जितना आपकी हथेली में आ जाता है और जितना एक छोटे कप में आता है उ उसमें 80 ग्राम होते हैं और अगर हम ड्राइड फूट जैसे आजका सब्दिया हैं तो ड्राइड फूट खाते हैं तो वो 30 ग्राम होते हैं एक पोर्शन में तो जैसे दो छोटे पीस हैं फलके जैसे चैरी है या कीवी है तो ये एक सर्विंग होगी एक मुठी होगी और जो ड्राइड फूट हैं उनका एक बड़ा चमचा एक सर्विंग में आएगा और इसी तरह तीन बड़े चमच लोबिया या दाल के एक सर्विंग में आएंगे एक सर्विंग में आता है इसी तरह अगर आप जो है स्मूदी पीते हैं तो वो एक गलास जो है वो एक सर्विंग में आता है स्मूदी और जूस में ये फरक होता है कि जूस में तो आप फोग जो होता है उसको फेंक देते हैं स्मूदी में आप पानी डालके सारा कुछ उस अगर वो हम वो प्रोटीन की इस्तिमाल करें, जो सबस्यों पॉदों से हासल होती है तो हमारे लिए ज्यादा फाइदा बनद है कि जो जानवरों सें प्रोटीन लेते हैं, वो हमारे जिसम को ज्यादा नुक्सान पहुंचाती है तो मुख्लिफ केसम की दालें, लोबिया, चनें ये सारे प्रोटीन के सोर्सिज हैं इसी तरह जो हम fruits and vegetable खाते हैं उनमें भी थोड़ी बहुत प्रोटीन होती है लेकिन अगर आप सबजियों के साथ दाल और लोबिया खाएं तो आप में बिल्कुल प्रोटीन की कमी नहीं ही वाक्या होगी फिर ये अलसी है, बहुत आम हमारे हैं पाई जाती है, इसमें ओमेगा थ्री होता है ओमेगा थ्री एक ऐसा रोवन है जो के मचली में होता है लेकिन अल्ला ताला ने इसको अलसी में बहुत वाफर मिक्दार मिलिया है तो अलसी गर्मियों और सर्दियों दोनों मौसम में पिसी हुई अलसी एक बड़ा चमच जरूर खानी चाहिए, ये सेथ के लिए बहुत मुफीद है इसके लावा हमें तीन लिटर पानी रुज़ाना पीना चाहिए अब आप पूछेंगे कि पानी पीने के फवाइद क्या होते हैं तो पानी वज़न कम करने में मदद करता है, जिल्द को तरो ताजा रखता है, इसे इंफेक्शन कम होता है पानी जिसंसे फासध मादों के इकराज में मदद देता है ये दिल की सहित के लिए बहुत जरूरी है ये जोडों के दर्द और सोजश को कम करता है हमारी तवानाई को ज्यादा करता है कबस नहीं होने देता कैंसर से हिफाज़त करता है और कुवत इस्तदाद बढ़ती है फिर पिशाब का रंग आपका बेहतरीन मॉनिटर है अगर पर्ड़नें चाहिए लेकिन अगर तेज पिले रंग का है तो आपको दो से तीन ग्लास पानी फौरन पीने चाहिए और अगर गेहरे पीले रंग का है तो आपको पूरी पानी की बोतल एक पीनी चाहिए तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं अपने पिशाब के रंग से कि आप पानी से ही मिकदार में ले रहे हैं या नहीं फिर यह है कि आपको तकरीबन हर खाने में दो सर्विंग्स लेनी चाहिए सबजियों की और दो फ्रूट की और निशास्तादार घजाज जैसे है उसकी भी एक सर्विंग लेनी चाहिए और पानी और सबस चाय का इस्तमाल करना चाहिए ताके आप उसमें कैलरीज ना लें आप सबजियों और फ्रूट का मिक्स सलाथ बना के खा सकते हैं और क्यूंके इसमें बहुत ज्यादा ऐसे अज़जा होते हैं जो हमारी सिहत के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं कोशिश करें कि मुक्तलिफ जो सीजनल मौसमी सबजियां हैं और फाल हैं उनको मिलाके आप सलाथ की एक बड़ी प्लेट बनाएं और दिन में तीन दफा खाएं तो आपके बहुत सी बिमारियों से आप बच जाएंगे और आपका वजन भी काम होगा यह आप कैसे बना सकते हैं बहुत आसान है आदा कप पालक के पते लें एक कप पानी लें उसमें ब्लेंडर में एक केला और एक सेव डालें और इसको अच्छी तरह ब्लेंड करके आप स्ट्रॉल लगा के पी सकते हैं यह सेहित के लिए बहुत अच्छी है इसके लावा जो चीज़ें आपने नहीं खानी वो तली हुई बजार की अश्या है उनसे परहिज करें उसके लावा जो जो चीज़ें जिनमें मैदा और चीनी होती है उनसे परहिज करें जैसे मिठाईयां डबर रोटी और पास्टा वगएरा और जो बजार के बने हुए जूस हैं उनसे परहिज करें और उसके लावा जो चीज़ें पैकेज में आती हैं अगर आप इनके इंग्रीडियेंट्स पढ़ें कि इनमें कौन कौन से हैं तो बहुत सारी चीज़ें इसमें वो होती हैं जो हमारी सेथ के लिए नुकसान दें हैं उमीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी काम्याबी इसी में है कि आप इसको फालो करें और फिर अगर आपको कोई और अनमाई की जरूरत है तो मुझे इन बॉक्स कर दें शुक्रिया